नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Nobel prize के बारे में। Nobel prize विश्व के सबसे प्रेस्टीजियस अवार्ड्स में से एक अवार्ड है जो अलग अलग कैटेगरीज में दिए जाते हैं। मेडिसिन में मिलने वाले प्राइज़ के लिए नाम घोषित किया जा चुका है। आज हम बात करेंगे उसी के बारे में और साथ में प्राइज़ से संबंधित, Nobel prize से संबंधित पांच इंपॉर्टेंट तथ्यों के बारे में। सो, पहले न्यूज़ देख लेते हैं। Sweden Svante Paabo wins 2022 Nobel Prize in medicine. जैसा कि मैंने आपको बताया, मेडिसिन में नाम घोषित किया जा चुका है। नोबल सीजन इज़ हियर, अक्टूबर से शुरू हो जाता है। तो पांच चीज़ें जो हमें पता होनी चाहिए प्राइजेस के बारे में, इनके बारे में बात करेंगे। सो, अक्टूबर का मतलब होता है Nobel prize का सीजन। छः दिन, छः प्राइजेस, नए faces from around the globe. विश्व भर से नए नए लोगों को, नए लोग as in for us who are new to us, जिनके बारे में शायद हमको इतना ज़्यादा नहीं पता होता, they become, you know, they become a part of this world's most elite roster of scientists, writers, economists and human right leaders, अलग अलग कैटेगरी में। यहीं पर बताऊं कि स्वीडिश के साइंटिस्ट स्वांते पाबो को इस बार का अवार्ड दिया गया है, दिया जाएगा फिजियोलॉजी या मेडिसिन में for discoveries concerning the genomes of extinct hominids and human evolution. क्या है ये, इसके बारे में हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। अभी शुरुआत करने से पहले आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इन दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर। दोस्तों, मेरी सभी क्लास की अपडेट, शेड्यूल्स और पीडीएफ के लिए Unacademy ऐप पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरी सभी स्पेशल क्लास और प्लस कोर्सेज के लिए एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10। चलिए शुरुआत करते हैं एक एक चीज़ को समझने की। Who created the Nobel Prize? सबसे पहला क्वेश्चन, किसने शुरुआत की? सो Nobel prize पांच कैटेगरीज में in medicine, physics, chemistry, literature and peace ये स्टैब्लिश किया गया था by will of Alfred Nobel, जो कि स्वीडन के एक वेल्दी इंडस्ट्रियलिस्ट थे और साथ में इन्होंने इन्वेंट किया था डायनामाइट को भी। पहले अवार्ड जो थे इन पांच कैटेगरीज में, they were handed out in 1901, Nobels की, नोबल की डेथ के बाद पाँच साल बाद, ठीक है। छठी category which is the economics, which is officially known as the Bank of Sweden Prize in Economic Sciences in memory of Alfred Nobel. ये नोबल के द्वारा नहीं क्रिएट किया गया था, इसको क्रिएट किया था, एस्टैब्लिश किया था बाय, किया गया था by Sweden's central bank in 1968। 1901 में पांच कैटेगरीज, 1968 में एक और कैटेगरी ऐड हुई विच इज इकोनॉमिक्स अवार्ड, ठीक है। 1901 से लेकर 2021 के बीच में 609 लोगों को ये अवार्ड दिया जा चुका है इन सभी छह कैटेगरीज में।
Who knows who will win and why? किसको पता होता है कौन जीतेगा और क्यों? बेसिकली देखिए जूरी होती है। Now according to Nobel statute, jury को प्रोहिबिट या जजेस को प्रोहिबिट किया गया है कि वो डिस्कस करें अपने deliberations for 50 years. So exactly कौन होंगे जिनको मिलेगा अवार्ड या कौन-कौन लोग लिस्ट में थे, इसके बारे में अभी हमें ज़्यादा नहीं पता होता, ये बाद में पता लगता है। वहीं मैं आपको बता दूं अबाउट स्वीडिश साइंटिस्ट, अ, स्वांते पाबो, जिनकी हमने बात की, उन्होंने उनको साइंस में, अ, मेडिसिन में सॉरी ये अवार्ड मिल रहा है। स्वांते पाबो की डिस्कवरी के बेनिफिट क्या होंगे, इससे हमें क्या पता लगने वाला है। इनकी जो डिस्कवरी है क्यों इतनी नोटेबल है कि इनको ये you know prize दिया जा रहा है इस साल का, because it will make us understand that archaic gene sequences. Now we understand that archaic gene sequences from our extinct relatives, they influence the physiology of present day humans also. मतलब जो पुराने समय की जो जीन सीक्वेंसेस रही होगी हमारे जो एक्सटिंक्ट रिलेटिव्स हैं, ह्यूमंस हैं, वो आज की फिजियोलॉजी को भी प्रभावित करती है। ये हमें पता लगा है, ये एक इंपॉर्टेंट डिस्कवरी इन्होंने की है in the field of medicine. इसके साथ साथ इन्होंने एक प्रीवियसली अननोन ह्यूमन स्पीशीज के बारे में भी डिस्कवर किया, जिसको कहा जाए, जा रहा है डेनिसोवंस। डेनिसोवंस, ठीक है। कहाँ से डिस्कवरी की इन्होंने, इस कैसे की? चालीस हजार पुराने एक fragment of finger bone discovered in Siberia से। साइबेरिया में कोई फ्रेगमेंट ऑफ फिंगर बोन मिला, उससे इन्होंने डिस्कवर किया एक नई प्रजाति, कह सकते हैं हम मानव की, ह्यूमन की, ठीक है। नाउ दिस डेनिसोवन जो वर्जन है of the gene E P A S one which confers an advantage for survival. Siberia है, ठंडा इलाका है, हाई ऑल्टीट्यूड पे है, तो इससे एक पता लगा है कि जो ये जो जीन है ना, इसमें इस नई प्रजाति का जीन है या जो डिस्कवरी हुई है, ये एक एडवांटेज देता है for survival at high altitudes and is common among present day Tibetans. जो आज के तिब्बत के लोग हैं उनमें ही आजकल ये देखने को मिलता है, ये कह सकते हैं। इसके अलावा इन्होंने निएंडरथल जीन के बारे में भी डिस्कवर किया, जिससे पता लगा कि वो कैसे अलग-अलग जो इम्यून रिस्पॉन्सेज हैं अलग-अलग इन्फेक्शंस को लेकर वो कैसे इसको प्रभावित करता है। तो बेसिकली दो मेडिसिन में इन्होंने डिस्कवरीज की विच आर ब्रेक थ्रूज, जिसकी वजह से इनको ये अवार्ड दिया गया। नाउ पास्ट में मेडिसिन प्राइजेस किस किस को मिले हैं, तो पास्ट में ऑफ कोर्स मिले हैं लोगों को, बहुत सारे फेमस रिसर्चर्स को मिले हैं, जिसमें अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का नाम सबसे पहले आज हम जानते भी हैं, याद भी करते हैं। इन्होंने शेयर किया था 1945 का prize for the discovery of penicillin, ठीक है। पेनिसिलिन किसके लिए यूज होता है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। And Robert Koch who won all, uh, who, and Robert Koch, जिनको उन्नीस सौ नौ पाँच में भी इन दोनों ने शेयर किया था ये अवार्ड। 1905 में भी रॉबर्ट कॉच को ट्यूबरकुलोसिस के इन्वेस्टिगेशंस के लिए अवार्ड दिया गया था। ठीक है, तो फ्लेमिंग और रॉबर्ट कॉच के बीच में ये शेयर हुआ 1945 में पेनिसिलिन की डिस्कवरी के लिए, पेनिसिलिन के लिए। रॉबर्ट कॉच ऑलरेडी ट्यूबरकुलोसिस की इन्वेस्टिगेशन के लिए अवार्ड जीत चुके थे पहले भी। ठीक है, चलिए now what about the Norwegian connection? Norway से क्या कनेक्शन है? नाउ मोस्ट ऑफ दी जो प्राइजेज हैं, जो नोबेल प्राइजेज हैं वो स्वीडन में दिए जाते हैं, स्वीडन से हैंड ओवर किए जाते हैं। केवल पीस प्राइज नॉर्वे से दिया जाता है, इज प्रेजेंटेड इन नॉर्वे। ठीक है, तो now maybe that's how Alfred Nobel wanted it. इसके संबंध में एग्जैक्ट रीजंस अभी अनक्लियर हैं, लेकिन ऐसा माना जाता है कि उनकी लाइफ टाइम के समय ना स्वीडन और Norway they were joined in a union, वो एक ही थे, which was dissolved in 1905. तो maybe this is how he decided this. What does it take to win a Nobel? Now this is a million dollar question. Nobel prize जीतने के लिए लगता क्या है? बहुत सारा पेशेंस। कई बार साइंटिस्ट को, रिसर्चर्स को, अलग-अलग जो लोग जो अलग-अलग फील्ड्स में हैं उनको डेकेड्स तक वेट करना होता है for that, for so that they can be recognized by the Nobel जजेस who want to make sure that any breakthrough withstands the test of time. Now this is very very important. जो जजेस हैं वो ये इंश्योर करते हैं कि जो भी ब्रेक थ्रू आया है वो टाइम टेस्टेड हो, ऐसा ना हो आज इफेक्टिव है कल नहीं है, ये चीज़। नाउ दिस पर्टिकुलर रीजन या कारण is little different from what Nobel wanted. Nobel की विल कहती है कि award should any the award should endow those who during the preceding year, एक साल पहले, मतलब 22 का अवार्ड मिल रहा है अगर किसी को तो 21 में उन्होंने क्या किया है, shall have conferred the greatest benefit to mankind. एक साल पहले कुछ ऐसा उन्होंने ब्रेक थ्रू लेकर आए होंगे या कुछ ऐसा किया होगा रिमार्केबल। ठीक है, यहाँ मैं आपको बता दूं केवल पीस प्राइज कमेटी है out of all the 6 categories जो इसको फॉलो करती है, that regularly rewards achievement made in the previous year, पिछले साल में जो है उसको रिकग्नाइज करती है। Now who can nominate a candidate? Nomination कौन कर सकता है, नॉमिनेट कौन कर सकता है? तो thousand of people around the world are eligible to submit nominations for the Nobel Prize. Nomination भेज सकते हैं। कौन कौन होते हैं उसमें से? यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स, लॉ मेकर्स, पुराने जो नोबेल लॉरेट्स होते हैं जिनको Nobel prize मिला होता है, and the committee member themselves. ये सब लोग नॉमिनेट कर सकते हैं from around the globe. I hope Nobel Prize के बारे में कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको मिली होगी, यू लाइक इट। Unacademy से जुड़ने के बहुत सारे फ़ायदे हैं दोस्तों, आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। रिजल्ट्स आप देख ही रहे हैं। जुड़ने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10, और ये कोड यूज़ करने से आपको मिल जाता है डिस्काउंट। जो भी बेस्ट डिस्काउंट होता है platform पे, ये आप किसी भी Subscription में यूज़ कर सकते हैं।
बैचेस हमारे 6 अक्टूबर से शुरू हो रहे हैं with top educators. Go enroll now for the batches guys. Code use करना है NDLIVE10। इसके साथ साथ 9900 रुपीज़ में आपको फ़िलहाल मिल रहे हैं लेटेस्ट UPSC CSE notes 2.0। ये लोएस्ट प्राइस है जहाँ पर आपको मिल रहे हैं, जिसमें आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं। With my code NDLIVE10 you can avail the discount also on this price. So go enroll now. इसके अलावा EMI का ऑप्शन भी अवेलेबल है हमारे पास, आप वो भी अवेल कर सकते हैं लोन फैसिलिटी के लिए। Explore the UPSC GS doubt browse feature, जहां पर आपको आपके डाउट्स एंड सॉल्यूशंस क्लियर हो जाएंगे। जो भी आपके डाउट्स होंगे आपको 3 सिंपल स्टेप्स फॉलो करने हैं, you can resolve all your doubts and confusions there. That's it from my side. I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel, and do not forget to hit the bell icon so that you get notification about our latest videos also. Like, share and subscribe. Thank you so much guys. So God bless you all. Thank you so much.